हमने कभी सपने में भी नी सोचा था कि देश भर से लोगों का इतना प्यार और इतना विश्वास मिलेगा इन आठ सालों में आपकी पार्टी ने दिल्ली में तीन बार सरकार बनाई है और पंजाब में मुख्य विपक्ष के रूप में उभर के आई है लेकिन आज मैं एक बहुत महत्वपून एलान करने जा रहा हूँ आने वाले 2022 के विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी उत्तर परदेश में चुनाव लड़ेगी दिल्ली में यूपी के बहुत भाई भेहन रहते हैं जब से दिल्ली में आम आदमी पार्टी की तीसरी बार सरकार बनाई गई है दिल्ली में रहने वाले कई यूपी के लोग मेरे पास आए यूपी से भी बहुत सारे लोग और बहुत सारे संगठन मेरे पास आ रहे हैं और कह रहे हैं जी आम आदमी पार्टी को यूपी का चुनाव लड़ना चाहिए जो सुविधाएं आपने दिल्ली में दी है वो यूपी में रहने वाले हमारे परिवारों को भी मिलनी चाहिए मैंने उनसे पूछा कि हमारी छोटी सी पार्टी ये कैसे करेगी तो उन्होंने का जी यूपी की जनता अब इन पूरानी पार्टियों से बिल्कुल तरस्त हो चुकी है यूपी के लोग ही आगे आएंगे आम आदमी पार्टी के साथ जुडेंगे और यूपी को अपनी जागीर समझने वाले इन बड़े बड़े जनताओं को हराएंगे यूपी में हर पार्टी के सरकार आईए लेकिन अपने घर भरने के सिवा किसी ने यूपी के लिए कुछ ही नहीं किया आच छोटी छोटी सोविधाओं के लिए यूपी के लोगों को दिल्ली क्यों आना पड़ता है अगर कानपुर में रहने वाले किसी परिवार को अपने बच्चे के लिए अच्छा कॉलेज चाहिए तो उसे दिल्ली भीजना पड़ता है गोरखपुर में रहने वाले किसी गरीब परिवार को अपने माता-पिता का इलाज करवाना है तो उसे दिल्ली आना पड़ता है आखिर क्यों? क्या भारत का सबसे बड़ा राज्य भारत का सबसे बड़ा विकास शील राज्य नहीं बन सकता? मैं पूछना चाहता हूँ कि अगर दिल्ली के संगम विहार में महला क्लिनिक बन सकता है तो क्या लखनव के गोमती नगर में महला क्लिनिक नहीं बनाया जा सकता? अगर दिल्ली के सरकारी अस्पताल देश के सबसे बहतेरीन अस्पताल बन सकते हैं तो यूपी के सरकारी अस्पतालों की हालत इतनी खराब क्यों है अगर दिल्ली के लोगों को 24 घंटे बिजली मिल सकती है तो यूपी के लोग इतने लंबे लंबे पावर कट क्यों बरदास्ट करें अगर दिल्ली के लोगों को मुफ्त बिजली मिल सकती है तो यूपी में लोगों को मुफ्त बिजली क्यों नहीं मिलनी चाहिए यूपी के लोगों के इतने जादा बिल क्यों आ रहे हैं अगर दिल्ली के सरकारी स्कूलों में बच्चों को प्राइवेट स्कूलों जैसे सुविधाई मिल सकती है तो यूपी के सरकारी स्कूल इतने बदहाल क्यों है अगर दिल्ली में महिलाओं की सुरक्षा के लिए हर महले में CCTV कैमरे लगाई जा सकते हैं तो यूपी में हर दिन हमारी बहनों के साथ दुष कर्म क्यों होते हैं? यूपी में हमारी बहनों की सुरक्षा सुनिष्छित क्यों नी की जा सकती? आज उत्तर प्रदेश को प्रगती की राह पे चलने से कौन रोक राए? यूपी की गंदी राजनीती और भ्रष्ट नेता यूपी के लोगों ने हर पार्टी के लोगों पर विश्वास करके उन्हें मौका दिया पर उन पार्टीों ने लोगों की पीट में चुरा घूपाए सरकारे आई, सरकारे गई मगर हर सरकार ने पिछली सरकार का ब्रष्टाचार का रिकॉर्ड तोड़ दिया यूपी के लोगों को अखिर में क्या मिला? कुछ लोग पूछेंगे कि उत्तर परदेश में इतनी सारी पार्टी आएं आम आद्मी पार्टी अलग से क्या लेके आएगी? आज यूपी की राजनीती में एक ही चीज की कमी है सही और साफ नियत की और वो के वल आम आद्मी पार्टी के पास है इसी साफ नियत से हमने दिल्ली बदल के दिखाई है दिल्ली में हमने साबित कर दिया कि सरकारों में पैसे की कमी नहीं होती, नियत की कमी होती दिल्ली के लोग चाते थे कि उनकी जिन्दगी बहतर हो उनके बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले, उनके परिवार को अच्छी स्वास सेवाई मिले उनको एक इमानदार सरकार मिले इसलिए दिल्ली के लोगों ने लगातार तीन बार दिल्ली में आम आदमी पार्टी को चुना ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि दिल्ली में लोगों को पहली बार काम होते हुए दिखा उन्हेंने एक इमानदार सरकार मिली जो उनके लिए उनके साथ मिलके काम करती है आज हर यूपी निवासी एक इमानदार और साफ नियत वाली सरकार चाता है जो केवल आम आदमी पार्टी दे सकती है इसलिए आम आदमी पार्टी 2022 के उत्तर परदेश विधानसवा चुनाव लड़ेगी दिल्ली के लोगों ने आम आदमी पार्टी को एक मौका दिया था उन्हें आज आम आदमी पार्टी से इतना प्यार हो गया कि दिल्ली वाले अब बाकी सारी पार्टियां भूल गया आप भी आम आदमी पार्टी को एक मौका देके देखिए मैं यकीन दिलाता हूँ उत्तर परदेश वाले भी बाकी सारी पार्टियों को भूल जाएने समस्का